Eye flu. Eye flu, जिसे नेत्रश्लेष्मलाशोथ भी कहा जाता है, एक आम और अत्यधिक संक्रामक नेत्र संक्रमण है। ये वायरस, बैक्टीरिया या एलर्जी के कारण हो सकता है, जिससे लालिमा, खुजली और अत्यधिक फटने की समस्या हो सकती है। हालांकि eye flu स्वास्थ्य के लिए कोई गंभीर खतरा नहीं है, लेकिन यह अत्यधिक संक्रामक है और भीड़ भाड़ वाली जगहों पर या संक्रमित व्यक्तियों के सीधे संपर्क में तेजी से फैल सकता है। eye flu का क्या कारण है? eye flu या नेत्रश्लेष्मलाशोथ को इसके अंतर्निहित कारण के आधार पर कई प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। यहाँ eye flu के प्रकार बताए गए हैं जिनके बारे में आपको अवगत होना चाहिए। एक, वायरल conjunctivitis. यह एडेनोवायरस सहित विभिन्न वायरस के कारण होता है। नेत्रश्लेष्मलाशोथ का ये रूप अत्यधिक संक्रामक है और अक्सर श्वसन संक्रमण के साथ होता है। eye flu के वायरल नेत्रश्लेष्मलाशोथ के कुछ क्लासिक लक्षणों में आंखों से पानी निकलना और लालिमा शामिल है। दो, बैक्टीरियल conjunctivitis. यह मुख्य रूप से स्टेफिलोकोकस ऑरियस या स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया जैसे बैक्टीरिया के कारण होता है। नेत्रश्लेष्मलाशोथ का ये रूप भी अत्यधिक संक्रामक है और आंखें लाल या गुलाबी होने के अलावा आंख के कोने पर गाढ़ा, पीला हरा स्राव पैदा कर सकता है। मानसून के मौसम में आर्द्रता के स्तर में वृद्धि और बैक्टीरिया और वायरस संदूषण के कारण वायरल और बैक्टीरियल नेत्रश्लेष्मलाशोथ दोनों आम हो जाते हैं। तीन, एलर्जिक conjunctivitis. इस प्रकार का eye flu या नेत्रश्लेष्मलाशोथ पराग, पालतू जानवरों की रूसी या धूल के कण जैसे एलर्जी से उत्पन्न होता है। एलर्जिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ दोनों आंखों को प्रभावित करता है और अत्यधिक खुजली, लालिमा और अत्यधिक आंसू का कारण बनता है। चार, जॉइंट पेपिलरी conjunctivitis GPC। इस प्रकार का नेत्रश्लेष्मलाशोथ आमतौर पर कॉन्टैक्ट लेंस के लंबे समय तक उपयोग से जुड़ा होता है। इस eye flu में पलकों की भीतरी सतह पर छोटे छोटे उभार बन जाते हैं, जिससे गंभीर असुविधा होती है। पाँच, रासायनिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ। रासायनिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ मौसम से प्रेरित है। ये स्विमिंग पूल में क्लोरीन या उत्पादों में कठोर रसायनों जैसे उत्तेजक पदार्थों के संपर्क के कारण होता है। नेत्रश्लेष्मलाशोथ का ये रूप महत्वपूर्ण जलन और लालिमा पैदा कर सकता है। eye flu ke lakshan क्या हैं? नेत्रश्लेष्मलाशोथ या नेत्र फ्लू के लक्षण अंतर्निहित कारण, वायरल, बैक्टीरियल या एलर्जिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ के आधार पर भिन्न होते हैं। कुछ सामान्य eye flu लक्षणों में शामिल हैं। कंजंक्टिवा गुलाबी या लाल हो जाता है, आंखों में खुजली और जलन, अत्यधिक फटन या पानी जैसा स्राव, गाढ़ा पीला या हरा स्राव जिससे आंखों के आसपास पपड़ी बन जाती है, अत्यधिक फटने और स्राव के कारण धुंधली दृष्टि, आंखों में किरकिरा या रेतीला एहसास, आंखें प्रकाश के प्रति अधिक संवेदनशील हो जाती है, फोटोफोबिया, पलकें सूजी हुई या सूजी हुई हो जाना। eye flu का इलाज क्या है? eye flu का इलाज मूल कारण पर निर्भर करता है। विभिन्न प्रकार के eye flu या नेत्रश्लेष्मलाशोथ के लिए नेत्र विशेषज्ञों या नेत्र रोग विशेषज्ञों द्वारा विभिन्न प्रकार के उपचार सुझाए जाते हैं।
एक, वायरल conjunctivitis. वायरल नेत्रश्लेष्मलाशोथ आमतौर पर एक से दो सप्ताह के भीतर अपने आप ठीक हो जाता है। हालाँकि, लक्षणों से राहत के लिए आँखों को आराम देने के लिए कृत्रिम आँसू या चिकनाई वाली आई ड्रॉप का उपयोग करें। असुविधा और जलन को कम करने के लिए गर्म सेक लगाएँ। दूसरों में वायरस को फैलने से रोकने के लिए आँखों को छूने से बचकर अच्छी स्वच्छता बनाए रखें। दो, बैक्टीरियल conjunctivitis. बैक्टीरियल नेत्रश्लेष्मलाशोथ अपने आप ठीक नहीं होता है और इसके लिए स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर द्वारा निर्धारित एंटीबायोटिक आई ड्रॉप या मलहम की आवश्यकता होती है। हालाँकि, असुविधा को कम करने और लक्षणों को कम करने के लिए आप कुछ गर्म सेक कर सकते हैं। तीन, एलर्जिक conjunctivitis. एलर्जिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ को प्रबंधित करने का सबसे अच्छा तरीका एलर्जी के संपर्क से बचना है। एलर्जिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ का इलाज करने के लिए एक चिकित्सा पेशेवर एलर्जी प्रतिक्रियाओं और लक्षणों को कम करने के लिए एंटीहिस्टामाइन आई ड्रॉप या मौखिक एंटीहिस्टामाइन लिख सकता है। एलर्जी नेत्रश्लेष्मलाशोथ से पीड़ित लोग सूजन, खुजली और परेशानी को कम करने के लिए ठंडी सिकाई कर सकते हैं। चार, जॉइंट पेपिलरी conjunctivitis GPC. GPC के प्राथमिक उपचार में अंतर्निहित कारण को संबोधित करना शामिल है, जो अक्सर कॉन्टैक्ट लेंस के उपयोग से संबंधित होता है। जीपीसी का इलाज करने के लिए स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर आपसे कॉन्टैक्ट लेंस का उपयोग अस्थायी रूप से बंद करने के लिए कह सकता है। इसके अलावा एक नेत्र रोग विशेषज्ञ आँखों में सूजन और परेशानी को कम करने के लिए आई ड्रॉप या मौखिक दवाएँ भी लिख सकता है। पाँच, रासायनिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ। रासायनिक नेत्रश्लेष्मलाशोथ के इलाज के लिए प्राथमिक उपचार आँखों को साफ पानी से धोना है, जो जलन को दूर करने में मदद कर सकता है। यदि जलन बनी रहती है तो स्थिति का मूल्यांकन और प्रबंधन करने के लिए एक विशेषज्ञ चिकित्सा पेशेवर की सहायता लें। नेत्र फ्लू से बचाव के उपाय। आप अच्छी स्वच्छता प्रथाओं को अपनाकर और संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए उचित सावधानी बरतकर eye flu या नेत्रश्लेष्मलाशोथ को आसानी से रोक सकते हैं। यहाँ कुछ प्रभावी निवारक उपाय दिए गए हैं जिन्हें आप eye flu से बचने के लिए अपना सकते हैं। एक, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से कम से कम 20 सेकंड तक धोएँ, खासकर अपनी आँखों या चेहरे को छूने से पहले और बाद में। उन वायरस और बैक्टीरिया को फैलने से रोका जा सकता है जो आँखों में संक्रमण का कारण बन सकते हैं। दो, अपनी आँखों को छूने या रगड़ने से बचें, क्योंकि इससे आँखों में कीटाणु और जलन पैदा हो सकती है और संक्रमण और जलन का खतरा बढ़ सकता है। तीन, जब साबुन और पानी उपलब्ध न हो तो बीमारी पैदा करने वाले कीटाणुओं को खत्म करने के लिए अपने हाथों को साफ करने के लिए कम से कम 60% अल्कोहल सामग्री वाले अल्कोहल आधारित हैंड सैनिटाइजर का उपयोग करें। चार, कीटाणुओं को खत्म करने के लिए बार बार छुई जाने वाली सतहों जैसे दरवाजे के हैंडल, लाइट स्विच और इलेक्ट्रॉनिक्स को नियमित रूप से कीटाणु रहित करें। पाँच, तौलिए, आई ड्रॉप, आँखों का मेकअप, धूप का चश्मा या कॉन्टैक्ट लेंस जैसी निजी वस्तुएँ दूसरों के साथ साझा करने से बचें, क्योंकि इससे संक्रमण फैल सकता है। छह, श्लेष्मलाशोथ से पीड़ित किसी व्यक्ति के निकट संपर्क में आने से बचें या संचरण के जोखिम को कम करने के लिए सुरक्षित दूरी बनाए रखें। सात, यदि आप एलर्जी नेत्रश्लेष्मलाशोथ से ग्रस्त हैं तो अपने रहने की जगह को साफ रखें और वायु शोधक का उपयोग करके पराग, पालतू जानवरों की रूसी, धूल के कण और फफूंदी जैसे एलर्जी के संपर्क को कम करने का प्रयास करें। आठ, यदि आप कॉन्टैक्ट लेंस पहनते हैं तो लेंस की नियमित सफाई और कीटाणुशोधन सहित उचित हाथ की स्वच्छता सुनिश्चित करें। जब आपकी आंखों में जलन हो तो आपको इन्हें पहनने से भी बचना चाहिए। नौ, मानसून के मौसम में सार्वजनिक स्विमिंग पूल का उपयोग करने से बचें। पानी न केवल वायरस और बैक्टीरिया से भरा हो सकता है जो conjunctivitis का कारण बन सकता है, बल्कि पानी में मौजूद रसायन आंखों में जलन भी पैदा कर सकता है। दस, आप एडेनोवायरस जैसे रोकथाम योग्य संक्रामक एजेंटों के कारण होने वाले कुछ प्रकार के नेत्रश्लेष्मलाशोथ को आसानी से रोक सकते हैं। ऐसा इन वायरस के खिलाफ टीका लगवाकर किया जा सकता है। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।